लखनों में आज सुबा सपा कारेले से लेकर अखलेश यादव के घर तक पूरे इलाके को चावनी में तब्दिल कर दिया गया है ऐसे में गुसाई सपा नेताओं ने पुलिस के खिलाफ जम कर नारे बाजी की है इस दोरान प्रदर्शन कर रहे सपा कारेकरताओं को पुलिस ने हिरासत में भी लिया है आपको बता दे कि करनावज में जिलाधिकारी ने अखलेश यादव के किसान मार्च को मनजूरी नहीं दी लखनों में अखलेश यादव के आवाज से विक्रामादित इमार को पूरी तरह सील कर दिया गया है भारी पुलिस बल तैनात किया गया है और किसी भी प्रदर्शन से निपटने की पूरी तयारी कर ली गई है पुलिस प्रिसाशन हाई अलोट पर है दरसल किसान आंदोलन की आग पूरे देश में फैल चुकी है देश के बारा से ज्यादा सियासी दलों ने किसानों का समर्थन भी किया है तो रकातार देखा जा रहा है कि 12 से ऐसे ज्यादा सियासि दल है जिन्नोंने किसानों का समर्थन किया है इस बीज देखे तस्वीर कैसे समाजवादी पार्टी के कारेकरताओं को पुलिस रोक रही है और प्रदर्शन करने से मना कर रही है अगर किसान की आवाज कोई उठाना गुना है गरीब की आवाज उठाना गुना है तो वो समाजवादी पाटी ने किसानों के लिए शमर्थन में पूरे प्रदेश में किसान आत्रा निकालने का राष्ट्रिय अद्धिक जी का निदेश था और राष्ट्रिय अद्धिक जी खुद माननी करनो जा रहे थे और जिस तरीके का पुलिस ने बेर्गेटिंग लगा के अगोसीत एमर्जेंसी जैसी बना दी है और जिस तरीके का अन्याए पुलीस प्रसाचन कर रहा है और रोक रहा है हम लोग जाना चाहते हैं लगातार पुलीस रोक रही है और ये आज किसान बहुत बदहाल है गरीब है और ये बीजेपी सरकार किसानों के खिलाब है आप नहीं रोक सकते विरोध करना हमारा लोग सरकार के गलत फैसलों के खिलाब विरोध करना हमारा लोग तांतरी का धिकार है ये कोई सरकार हमसे चीन नहीं सकती तो एक तरफ लगातार किसानों का धर्ना प्रदर्शुन जारी है तो दूसरे तरफ समाजवादी पार्टी अपना समर्थन इन किसानों को दे रही है और ऐसे मौके पर जब उन्होंने ये सोचा है पार्टी ने जब ये सोच लिया है कि किसानों के समर्थन में वो भी पध्यात्रा निकालेंगे लेकिन प्रसाशन के तरफ से अब उन्हें रोका जा रहा है अब नीश हमारे समवादाता हमारे साथ जुड़ गए हैं जदा बाच्चित के लिए अब नीश फिलाल क्या ताजा तस्वीर देखी जा रही है क्योंकि अब समाजवादी पार्टी के जितने भी कारे करता है उन्हें तो रोक दिया गया है कैसे आवाज बुलंद करेंगे किस बड़ी मात्रा में तैनात हैं और यहां पर बैरिकेटिंग की गई है गोतमपली थाने के पहले से ही पूरी बैरिकेटिंग कर दी गई है और सबसे खास बात है कि अखिलेस यादों की जो फ्लीट है उस फ्लीट को भी दो बैरिकेटिंग के बीच में रखा गया है यानि खुद यहां पे मौजूद हैं और आपको सबसे खास बात बताते हैं कि आज 11 बजे अखलेस यादो वहां पे किसान यात्रा निकालने वाले थे और कन्योज में मंडी से लेकर किसान बाजार तक यह यात्रा निकाला जाना था किसान अंदोलन के समर्थन में लगातार अखलेस यादो के अपनी बात भी रख रहे थे और सबसे खास बात आपको बताते हैं कि 11 बजे कन्योज में कारकरम था लेकिन उससे पहले समाजवादी पार्टी के तमाम कारकरताओं को तमाम नेताओं को गिरफतार किया गया है और आज विक्रमा दित्य मारग पे MLC उदवीर सिंग, आसु मलीक और राजपाल कस्यप को भी पुलिस गिरफतार करके ले गई और तमाम जो कारकरता थे उनको भी गरफतार करके ले गई तो आंदोलन चुकि 11 बजे सुरू होना था लेकिन 11 बजे तक लखनों में ही अखले सियादों यहाँ पे मौजूद हैं और माना जा रहा है कि अखले सियादों कुछी देर में सड़क पे उतरेंगे और अपनी बात मीडिया के सामने रखेंगे तो ऐसे में क्या व्यापारी भी इस पूरे प्रदर्शन में अपना समर्थन देने पहुंचेंगे किसानों के बीच जो बिल्कुल देखए आट दिसंबर को खिसानों ने भारत बंध का अवान किया है उससे पहले जमाम किसान व्यापारी भी जो है जो मंडी के व्यापारी हैं उन्हों ने समर्थन देने की बात कही है और किसानों को चारों तरब से समर्थन मिलता हुआ दिखरा है अगर बात करें विपच्छी दल को तो चाहे आम आदमी पार्टी हो चाहे कॉंग्रेस हो चाहे समाजवादी पार्टी हो चाहे बहुजन समाज पार्टी हो सभी ने किसान अंदोलन को समर्थन दिया है और सबसे खास बात यह है कि पूरी तरह भी पच्छ के साथ तमाम जो ऐसे किसान संगठन है तमाम जो मंडी परिशद में तमाम जो संगठन है वह एक हो चुके हैं और सभी सड़क पे उतरने की तैयारी कर चुके हैं तो आड़ दिसंबर को जब भारत बंद होगा तब देखने वाली ब किसान प्रतीनी थी हैं उनसे जाके अधिकारी खुद बातचीत करेंगे अपनी बहुत शुक्रिया तमाम बातचीत के लिए खबरों में आगे बढ़ेंगे किसानों के समर्थन में आप विपक्षी पार्टियां भी आ गई हैं कॉंग्रेस स्रेतार राहुल गांधी ने उन्होंने कहा है कि अडानी अंबानी क्रिशी कानून रद करने होंगे और कुछ भी मन्जूर नहीं तो बड़ी बात और साफतार पर देखा जा रहा है कि अखिर किस तरीके से विपक्ष एक जुट है इस सम्वेदन शील मौके पर दिल्ली के सेमाओं पर किसानों का विरोध प्रदर्शन लगातार जारी है आज दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल सिंधू बॉर्डर पहुंचे जहां पर बड़ी संख्या में किसान डटे हुए है सिंधू के साथ डिपिटी सिंधू मनीश सोदिया और उनके स्वास्त मंत्री सतेंदर जैन भी मौझूद रहे इस दोरान केजरिवाल ने किसानों से मुलाकात की और उनके समस्याओं को जाना और साथी दिल्ली सियम अर्विन केजरिवाल ने कहा कि हम किसानों की हर मांग का समर्थन करते हैं किसानों का मुद्दा और संखर्ष जायज है दिल्ली सरकार और हमारी पार्टी किसानों के संखर्ष में साथ है जब किसान बॉर्डर पर आय थे तो केंद्र और दिल्ली पुलिस ने हमसे दिल्ली के नौ स्टेडियम जेल बनाने के लिए परमिशन मांगी थी तो वहीं केंद्र पर आरोप लगाया कि उनके उपर दबाव बनाया गया तो ये कहा गया है अर्विन केजरिवाल की तरफ से और साफ़तोर पर एक सॉफ्ट कॉर्णर अर्विन केजरिवाल में देखा जा रहा है किसानों को लेकर इसके भी बहुत बड़े और एहम माइने है इन सब के बीच तस्वीर आपको हम दिखा रहे हैं जब अर्विन केजरिवाल पहुंचे किसानों के बीच उन्होंने बातचीत की और हुलाकाद भी की किसानों का मुद्दा और किसानों का जो संघर्ष है वो बिल्कुल जायज है शुरू से हम पूरी तरह से मेरी सरकार और हमारी पार्टी किसानों के संघर्ष में साथ रहे हैं आपको याद होगा कि शुरू-शुरू में जब किसान बॉर्डर पे आए थे तो गेंद्र सरकार ने दिल्ली पुलिस ने हमसे दिल्ली के नौ स्टेडियम जेल बनाने के लिए उन्होंने पर्मिशन मांगी तूँ उस टाइम मेरे उपर बहुत दबाव डाला गया चारो तरफ से कई फोन आये खूब दबाव बनाया गया कि किसी तरह से हम पर्मिशन दे दें उनका पूरा प्लान था कि किसानों को दिल्ली आने देंगे और फिर उनको वहां से पकड़के उनको स्टेडियम में डाल देंगे और स्टेडियम में पड़े रहेंगे लेकिन हम ल सब्सक्राइब करें जनतंतर टीवी एड प्रेस्टाइब बेल इकन नेवर मिस अनी अपडेट